सब्सक्राइब कीजिए SumitK Rathi channel को और बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए सबसे पहले एजुकेशनल videos देखने के लिए।
सो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पे। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग कोई भी टॉपिक डिस्कस नहीं करने वाले, कोई भी एजुकेशनल टॉपिक डिस्कस नहीं करेंगे। बेसिकली कुछ महीनों पहले मैंने एक वीडियो डाला था, तो उस वीडियो के बारे में आज हम बात करने वाले हैं, क्योंकि उस वीडियो के ऊपर बहुत सारे लोगों ने नेगेटिव कमेंट किए थे, गाली गलौज किया था कि जो भी आप लोगों ने वीडियो बनाया है सर वो गलत वीडियो बनाया है, मिसलीडिंग थंबनेल है आपका, या जो आप लोगों ने थंबनेल में डाला है वो वीडियो के अंदर नहीं है। तो उस वीडियो को आप लोगों ने गलत तरीके से ले लिया, तो उस वीडियो के बारे में आज मैं बात करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो में सारी बातें क्लियर करूँगा कि जो जो भी आप लोगों ने इस वीडियो के ऊपर कमेंट किए थे और थंबनेल से रिलेटेड बहुत सारे लोगों ने बोला है कि मिसलीडिंग थंबनेल है, गलत थंबनेल बनाया है और वीडियो के अंदर कुछ और कुछ बातें बताई हैं, तो वो सारी बातें आज मैं क्लियर करूँगा आप लोगों की। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि जो आप लोग ये वीडियो को देख रहे हैं और उस वीडियो को जो आप लोगों ने देखा था, तो ये बातें क्लियर करूँगा कि जो मैंने वीडियो बनाया है वो सही वीडियो बनाया था, बल्कि जो आप लोगों ने जिस तरीके से उसको लिया है वो गलत तरीके से ले लिया है। तो इस वीडियो में ये सारी बातें क्लियर करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स जो वीडियो मैंने 3-4 महीने पहले बनाया था वो था without Aadhaar OTP PAN card बनवाएं। तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर आप लोग अपना फ्रेश Pan Card बना रहे हैं तो एक विदाउट Aadhar OTP आप कैसे बना सकते हैं। बट इसमें लोगों ने क्या समझा कि इस वीडियो को कि इसमें मैं विदाउट Aadhar card इस वीडियो Pan Card बनाना सिखा रहा हूँ, बट वो गलत है। इस वीडियो में मैंने जो बताया आप लोगों को विदाउट Aadhar OTP बताया है कि आप लोग जब Pan Card बनवाएंगे तो आप लोगों को Aadhar card तो चाहिए ही है, बट इसमें जो आपका Aadhar OTP होता है, जो mobile registration आप लोग करवाते हैं, वो आप लोगों को नहीं चाहिए होता है। क्योंकि इसमें जो मैंने जो मोड बताया था वो फिजिकल मोड बताया था, जहाँ पे आप लोग जो भी फॉर्म भरेंगे वो सारा फॉर्म विदाउट किसी भी एक इन्फॉर्मेशन के भरेंगे। जो आप आपकी बेसिक डिटेल होती है वो सारा डालेंगे, अपना नाम हो गया, एड्रेस हो गया, फ़ोन नंबर हो गया, ईमेल आईडी हो गई, आधार का जो नंबर होता है वो डालना ज़रूरी था इसके अंदर। बट उसमें आप लोगों ने गलत समझा कि विदाउट आधार मैं आप लोगों को एक प्रोसेस बता रहा हूँ जहाँ पे मैं आपका Pan Card बनवाऊँगा। तो यहाँ पे आप लोगों ने इस चीज़ को गलत लिया है और आप लोगों ने बहुत सारे उसमें गलत गलत कमेंट्स किए हैं। तो उन लोगों के मैं नाम नहीं लूँगा ताकि मैं उन लोगों को आगे नहीं लाना चाहता, ताकि उन लोगों का नाम ख़राब हो। बट इस वीडियो में मैंने सिंपल इस तरीके से बताया था कि आप लोगों को Aadhar card देना है, आधार का जो नंबर होता है वो भी डालना है। बट यहाँ पे आपका जितना भी फॉर्म था वो आप विदाउट किसी भी डॉक्यूमेंट के आप लोग ये फॉर्म सबमिट करेंगे, आप पेमेंट करेंगे। और यहाँ पे आपका कोई भी मोबाइल जो OTP होता है, जो लोगों के साथ अक्सर एक दिक्कत होती है कि उन लोगों के आधार के साथ एक mobile registration नहीं होता है, उनका OTP नहीं आ पाता है। तो ये प्रोसेस जो था ये उन लोगों के लिए था जिनका भी मोबाइल नंबर के, जिनका आधार कार्ड जो होता है वो मोबाइल नंबर का रजिस्टर्ड नहीं था। तो ये जो प्रोसेस बताया था मैंने उन लोगों के लिए बताया था। तो इसमें आप लोगों ने जो मैंने थंबनेल भी डाला है, थंबनेल भी अगर आप देखेंगे, मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ कि without Aadhaar OTP PAN card बनवाएं। तो यहाँ पे मैं साफ साफ लिख रहा हूँ कि विदाउट Aadhar OTP आप लोग का जो मैं प्रोसेस बताऊँगा वो Pan Card का बताऊँगा। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग जो समझदार लोग थे उन लोगों ने अपना Pan Card बनवाया भी है बट कुछ लोग ऐसे थे जिन लोगों को बिल्कुल ऐसा चाहिए था कि मैं सारी चीज़ें क्लियर करके, मतलब कि एक एक चीज़ जो मैं बता रहा हूँ वो एज it is वो डाल दें। बट आप लोग को खुद भी दिमाग लगाना पड़ेगा कि जहाँ जहाँ चीज़ें मैं बता रहा हूँ वो आप लोग को खुद अपनी डालनी है। कुछ लोग ऐसे क्या करते हैं कि जो चीज़ मैं बता रहा हूँ वही चीज़ खुद अपने फॉर्म में भी डाल देते हैं। तो यार आप लोगों को थोड़ा बहुत अपना दिमाग लगाना पड़ेगा कि भाई मैं जो प्रोसेस बता रहा हूँ वो एक अपने तरीके से बता रहा हूँ, आप लोगों को थोड़ा दिमाग लगा के जो इन्फॉर्मेशन डालनी है वो आप लोगों को खुद भी डालनी है। ऐसा नहीं करना है कि जो चीज़ मैं डाल रहा हूँ वही आप लोग भी डाल देते हैं, तो वो चीज़ नहीं करनी है। क्योंकि इस वीडियो के ऊपर अभी अराउंड 40,000 व्यूज़ चल रहे हैं और कंटिन्यूस अच्छे अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं और लोग Pan Card बनवा भी रहे हैं। बट जो लोग अपना दिमाग यूज़ नहीं कर रहे हैं, जो बस आते हैं और वीडियो देखते हैं, बस उनको जो समझ में आया नहीं आया, जो थोड़े बहुत अनएजुकेटेड लोग भी हैं वो लोग भी वीडियो देख रहे हैं और उनको भी मैंने बहुत अच्छे से समझाया है। बट आप लोगों को पता नहीं क्यों समझ में नहीं आ रहा है और इस पर आप लोग गलत गलत कमेंट्स कर रहे हैं। देखो कमेंट से मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है और ना ही मेरे वीडियो के ऊपर कोई भी इस पर फ़र्क पड़ेगा। बट जो चीज़ मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो चीज़ आप लोगों को समझनी है और जो चीज़ मैं सिखा रहा हूँ वो आप लोगों को सीखना है। जिसको नहीं सीखना है वो लोग कमेंट कर रहे हैं इस पर गलत गलत, तो उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखने की, जो इस वीडियो में मैंने चीज़ बताई है वो विदाउट Aadhar OTP बताई है। बहुत सारे लोग ऐसे जिन्होंने लोगों ने अपना Pan Card बनवा भी लिया है जिस प्रोसेस से मैं बता रहा हूँ, क्योंकि उसमें थोड़ा दिमाग लगाना है। इसमें बस एक गलती ये हुई है कि जो मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया है वो मैंने बोल दिया विदाउट Aadhar registration या Aadhaar card एंड OTP बोल दिया है, वो मेरी गलती थी, वो मैं मानता हूँ इसमें। बट जो प्रोसेस जो आगे मैंने बताया है और जो मेरा थंबनेल है वो यही बोलता है कि without Aadhaar OTP PAN card बनवाएं। तो ये चीज़ आप लोगों को क्लियर कर रहा हूँ मैं कि ये जो प्रोसेस है, ये अगर आप लोग अभी भी Pan Card बनवा रहे हैं और आप लोग सोच रहे हैं कि विदाउट Aadhar card बन जाएगा तो वो पॉसिबल नहीं है। कोई भी प्रोसेस, कोई भी आप कोई भी डॉक्यूमेंट बनवा रहे हैं उसमें Aadhar card की ज़रूरत पड़ती है। हाँ, इस प्रोसेस के अंदर OTP की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो भी आप लोग अपना registration कराएंगे वो सारे registration के जो डॉक्यूमेंट होते हैं, आपका Aadhar card हो गया और जो जो भी आप लोग POA power of proof of attorney या प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी या POI, जितना भी कुछ होता है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को हार्ड कॉपी में इनके ऑफिस भेजनी पड़ती है। Then आप लोगों का जो Pan Card होता है वो आपके हाथ में आ जाता है। तो I hope जो आप लोग इस वीडियो के ऊपर कमेंट कर रहे थे और उनका मैंने जवाब दिया होगा और जो जो आप लोगों को कन्फ्यूजन था इस वीडियो से रिलेटेड, तो ये आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। और इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप registration करवा रहे हैं तो आप लोगों को पता होगा कि यार ये जो वीडियो मैंने बनाया था ये किस चीज़ के ऊपर है। तो I hope कि आपके जो जो डाउट थे वो क्लियर हुए होंगे। और मैं यही आशा करता हूँ कि यार आप लोग जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं है तो आप लोग डिसलाइक कर सकते हैं वीडियो को। ज़रूरी नहीं है कि आपको लाइक he करना है। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कीजिए, नहीं है तो डिसलाइक कर सकते हैं वीडियो को। और आप लोगों का कोई भी कन्फ्यूजन इस वीडियो से रिलेटेड या जो मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उनका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।